नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में। दोस्तों, library science objective question answer की जो सीरीज है इसे हम कंटिन्यू जो है आपके लिए लेके आ रहे हैं और वन लाइनर क्वेश्चन आंसर की सीरीज जो है हमारी चल ही रही है, तो उसे जो है आप राजस्थान librarian के नाम से मैंने सेव कर रखा है क्वेश्चन आंसर के नाम से, तो उसे आप जाके देख सकते हैं। और ये ऑब्जेक्टिव जो है RPSC librarian के नाम से जो है इसकी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, तो वहाँ से आप जाके इसे देख सकते हैं। तो देर ना करेंगे, सीधा जो है क्वेश्चनों को देखेंगे। आधे घंटे की ये सीरीज जो है रखेंगे, ज़्यादा आपका समय बहुत कीमती है तो उसे ज़ाया नहीं करेंगे। और दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले अगर आपको लगे कि आपके लिए ये उपयोगी है इन्फॉर्मेशन सूचना विज्ञान के लिए, आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो, चाहे राजस्थान, KVS, NVS, EMRS की भी वैकेंसी सुनने में आ रही है कि चुनाव के बाद निकलने की उम्मीद है, तो चलिए देखते हैं। अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसे प्रश्न ये लगे चुनाव। तो आज का पहला प्रश्न देखते हैं कि 301 से स्टार्ट करेंगे। तो आज का पहला प्रश्न है कि OCLC की शोध रिपोर्ट के अनुसार अपने समुदाय और उनकी आवश्यकताओं को जानें, रंगनाथन के किस नियम का जो है पुनः व्यवस्थापन है। ऑप्शन आपके हैं कि पहला नियम, दूसरा नियम, तीसरा और चौथा नियम क्या होना चाहिए। तो इसका जो है OCLC द्वारा जो है शोध रिपोर्ट के अनुसार जो है अपने समुदाय और उनकी आवश्यकताओं को जाने, ये दूसरा नियम में वर्णित है, क्योंकि जो है दूसरा नियम कह रहा है कि प्रत्येक पाठक को जो है उसकी पुस्तक मिलनी चाहिए, ये जो है उसका अधिकार है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। आगे देखते हैं इसके बारे में, library लॉ के बारे में जो है मैंने पहले ही आप लोगों को जो है टोटल डिटेल जो है आ, बता ही दिया है। तो ये जो है कूट है, वन से टू को जो है मिलाना है। आप यूजीसी वगैरह किसी के भी एग्जाम दे रहे हो, इसमें जो है हर तरीके के प्रश्नों को मैंने सम्मान सम्मिलित जो है किया हुआ है। तो पहला कह रहा है कि मूल शोध सूची ए से बी को जो है मिलान करना है, मूल शोध, अनुप्रयुक्त शोध, शोध कार्य, संरक्षण कार्य। तो बताइए, तो मूल शोध जो होता है ये जो है पुस्तकालय विज्ञान के पांच नियमों से रिलेटिव है। अनुपयुक्त शोध जो है पुस्तकालय विज्ञान में मापन तकनीक का जो है उपयोग करने के लिए जो है होता है।
इसका जो है बी का जो है बी ही होगा। और शोध कार्य जो है जेएनयू जो है जेएनयू पुस्तकालय में पत्रिका संग्रहण में लुप्तांश की जो है समस्या से है। शोध सर्वेक्षण जो है दिल्ली के पब्लिक स्कूलों में पुस्तकालय का उपयोग से है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए ही है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए ही है। आगे देख लेते हैं। आगे कह रहा है कि पुस्तकालय विज्ञान के पांच सूत्रों में से उस सूत्र की पहचान कीजिए जिनको रंगनाथन ने अपने लेखन library science and scientific method में तुच्छ या घिसा-पिटा बताया है। ऑप्शन आपके हैं पहला, दूसरा, तीसरा या पांचवा, किसमें जो है बताया है। तो इसका राइट आंसर है फाइव लॉ। इसे जो है रंगनाथन ने जो है तुच्छ भी कहा है और जो है घिसा पिटा भी बताया है। और library science के बारे में टोटल चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि 28 में प्रतिपादन, 31 में प्रकाशित वगैरह। तो इसके पहले वाले वीडियो में बार-बार समय जो है उसके बारे में कह के मैं नहीं नुकसान करना चाहता आपका। अगला प्रश्न है, एस आर रंगनाथन के अनुसार, एस आर के अनुसार रंगनाथन यदि कैनन और सिद्धांत के बीच कोई संघर्ष उत्पन्न होता है तो इसे अप, आ, किस अपील के द्वारा जो है हल किया जाना चाहिए? सिद्धांत के द्वारा, नियम के द्वारा, पांच कानून के द्वारा या अभिधारणाएं के द्वारा? किसके द्वारा जो है किया जाना चाहिए? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, पांच कानून जो फाइव लॉ ऑफ है उसी के द्वारा जो है अपील की जानी चाहिए। According to S R Ranganathan, if any confusion हो, अगर कुछ भी हो रहा है तो उसके उसके बारे में जो है पांच नियम जो हैं उससे जो है हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ऑप्शन सी इसका है। अगला प्रश्न है कि पुस्तक पाठकों की शुरुआत का मतलब क्या होता है? पाठकों की शुरुआत का मतलब क्या होता है? इसे थोड़ा सा बड़ा कर लिया जाए, बताइए। A B C D, beginner, understanding, organisation या नॉलेज, क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है ओरिएंटेशन होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि उपयोगकर्ता अध्ययन के तरीके क्या-क्या हैं? उपयोगकर्ता का मापन, उपयोगकर्ताओं का सर्वेक्षण, सामुदायिक प्रोफाइल या उपयुक्त सभी।
बताइए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि जो पुस्तकालय का उपयोग करते हैं उन्हें कहा जाता है। जो पुस्तकालय का उपयोग करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? पुस्तकालय के सदस्य, पुस्तकालय के पाठक, पुस्तकालय के उपयोगकर्ता या पुस्तकालय के विद्वान। बताइए। सी का तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, पुस्तकालय के उपयोगकर्ता। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि अगला प्रश्न कह रहा है कि विवरण संभावनाओं एवं उपभोक्ताओं के साथ संबंध निर्माण की एक प्रक्रिया है ताकि लाभ के साथ उत्पादों एवं सेवाओं को जो है विकसित एवं प्रोत्साहित किया जा सके। यह परिभाषा जो है किसने दी है? बताइए। क्लस्टर ने दी है, क्रिस गेरेट ने दी है, सेल्ली फाल्सकोव ने दी है या सेम डेरक ने दी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विवरण संभावनाओं एवं उपभोक्ताओं के संबंध में जो है निर्माण की एक प्रक्रिया है ताकि लाभ के साथ उत्पादों एवं सेवाओं को जो है विकसित एवं प्रोत्साहित किया जा सके। यह परिभाषा किसने दी है? तो ऑप्शन इसका है ऑप्शन बी, क्रिस गेरेट ने दी है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि पुस्तकालय के संदर्भ में कौन सी विवरण की पूर्व अपेक्षा नहीं है? पुस्तकालय के संबंध में कौन सी विवरण की पूर्व उपेक्षा नहीं, अपेक्षा नहीं है? ऑप्शन ए कह रहा है कि पूर्ण विकसित पुस्तकालय, बी कह रहा है कि उपयोगकर्ताओं की प्रतिक्रिया न लेना, सी कह रहा है कि उपयोगकर्ता की संतुष्टि, या डी कह रहा है कि सतत उत्पादों की पूर्ति। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है उपयोगकर्ताओं की प्रक्रिया प्रतिक्रिया जो है फीडबैक नहीं लेना जो है इसका मतलब है। पुस्तकालय के मामले में उपयोगकर्ताओं की जो है इच्छा को जानना लाभ पद जो है होता है कि उपयोगकर्ता के लिए जो है बाधाओं को कम करे और उपयोगकर्ताओं की जो है आवश्यकताओं को प्रभावी ढंग से जो है संतुष्ट करने के लिए सावधानी पूर्व पूर्व जो है एक योजना बनानी चाहिए। विवरण इतना बुनियादी है कि पुस्तकालय के भीतर एक अलग कार्य जो है नहीं माना जा सकता, इसका यही मतलब है। आगे देखते हैं। आगे कह रहा है कि उपयोगकर्ता अध्ययनों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में किसने श्रेणीबद्ध किया है? उपयोगकर्ता अध्ययन जो है वो उसको जो है तीन श्रेणियों में किसने क्रमबद्ध किया है? तो तीन श्रेणियां मैं आपको वो भी यहाँ पे टाइप कर दिया हूँ। व्यवहार अध्ययन, उपयोग अध्ययन या सूचना प्रवाह अध्ययन। किसने? पहला है मोरिस बी लाइन, बी है मेजल, सी है, सी है क्रोनिन। बताइए। तो जो इसमें क्रोनिन है, इन्होंने जो है आ, क्रोनिन बी है, क्रोनिन नहीं है, ये मेजल है, माफ़ कीजिए मेजल है, क्रोनिन नहीं है, ये मेजल है। मेजल के द्वारा जो है श्रेणीबद्ध किया गया है व्यवहार अध्ययन, उपयोगकर्ता अध्ययन और सूचना प्रवाह अध्ययन मेजल के द्वारा जो है दिया गया है। आगे देखते हैं, अगला कह रहा है कि उपयोगकर्ता अध्ययन, एक मिनट, उपयोगकर्ता अध्ययन पर शोध यानी कि सी आर यू एस के लिए केंद्र की स्थापना की गई तो ब्रिटिश पुस्तकालय द्वारा, library ऑफ कांग्रेस के द्वारा, इफ्ला के द्वारा या I L A के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय वही I L A ही है। तो जो सी आर यू एस है, इसका पूरा नाम है centre for research on user study. आप नोट कर लीजिए, एक बार फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, centre for research on user study ने जो है पाँच जनवरी, डेट भी नोट कर लीजिए, पाँच जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर। मोबाइल पे जो है टाइप करना दोस्तों पॉसिबल नहीं है, इतने संसाधन जो है अभी पर्याप्त नहीं है मेरे पास कि मैं डिजिटल बोर्ड का उपयोग कर पाऊँ। तो 1976 को जो है सेल्फिड विश्वविद्यालय, वो भी नोट करिए, सेल्फिड विश्वविद्यालय से जुड़े एक स्वतंत्र अनुसंधान संस्थान के रूप में जो है इसका संचालन शुरू किया गया था और ब्रिटिश library से जो है अनुदान के द्वारा जो है अपने पाँच वर्षों के लिए वित्त पोषण पोषित जो है किया। ब्रिटिश library यूनाइटेड किंगडम का जो है राष्ट्रीय पुस्तकालय और सूचीबद्ध कैटलॉग की संख्या से दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुस्तकालय है। यह एक प्रमुख शोध library भी है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। ठीक है, ब्रिटिश पुस्तकालय द्वारा। किसकी? C R U S V S, आगे देखते हैं। आगे कह रहा है पाठकों की शुरुआत का अर्थ है। पाठकों की शुरुआत का मतलब क्या होता है? अभिविन्यास, ज्ञान, शुरुआत या ग्रहण शक्ति। तो अभिविन्यास जो है होता है शुरुआत का मतलब। आगे देखते हैं, उपयोगकर्ता प्रोफाइल क्या है? उपयोगकर्ता जो है प्रोफाइल क्या है? What is user profile. Option A कह रहा है कि उपयोगकर्ता आवश्यकताओं की संपूर्ण विवरण, पुस्तकालय के उपयोग का एक विवरण, पुस्तकालय फाइलों की एक सूची या उपयोगकर्ताओं की एक सूची। बताइए उपयोगकर्ता प्रोफाइल क्या है? तो इसका राइट आंसर है उपयोगकर्ता आवश्यकताओं की सूचना विवरण। उपयोगकर्ता प्रोफाइल से तात्पर्य पाठक जो होते हैं उनकी पसंद नापसंद, पाठक के नाम, पता इत्यादि के जो है बारे में सूचना जो है उसमें प्रोवाइड की जाती है, जो पुस्तकालय अध्यक्षों को जो है पाठकों के बारे में सूचना प्रदान करता है। जब कोई उपयोगकर्ता प्रथम बार जो है पुस्तकालय में सदस्य बनता है तो वहाँ आता है तो उसे ये सूचना मांगी जाती है। आगे देखते हैं। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित उपयोगकर्ता केंद्रित मूल्यांकनों के सबसे उपयुक्त घटकों को पहचान कीजिए जो डी इलिज के अनुसार उन्हें सूचना सेवाओं और तंत्रों के अन्य मूल्यांकनों से अलग करता है। ऑप्शन आपके हैं कि ए कह रहा है कि सूचना सेवाओं और तंत्रों और उनके प्रचालन प्रचालन पर्यावरण पर जो है केंद्रित करना। बी कह रहा है कि उस प्रचलित पर्यावरण में काम करने वाले सूचना पेशेवरों के मूल्यांकनों के उत्तरदायित्व को जो है निभाना। सी कह रहा है कि मूल्यांकन की अभिवृत्ति सूचना सेवाओं और तंत्र को सुधारने की हो और निश्चित तौर पर गुणवत्ता गुणवत्तात्मक संग्रहात्मक लघु स्तरीय और निदानात्मक प्रवृत्ति की होनी चाहिए। डी कह रहा है कि सूचना प्रबंध कीमत में लाभ विश्लेषण के साथ गैर समग्र संख्यात्मक पर जो है बल वृद्धि स्तर और दीर्घ दीर्घ मूल्यांकन उपागम पर जो है ध्यान केंद्रित करना चाहिए। उपयोगकर्ता केंद्रित मूल्यांकनों के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है और जो है इसका कूट जो है नीचे दिया हुआ है, कौन सा जो है सही क्रम होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है। आगे देखते हैं। अगला कह रहा है कि क्वेश्चन थोड़े लॉन्ग लॉन्ग है।
उपयोगकर्ता की आवश्यकताओं का अध्ययन करने के लिए जो है समानता प्रयोग में किए जाने वाले उपागमों से निम्नलिखित में से कौन सा उपागम जो है सबसे अधिक रहेगा, पहचान कीजिए। पहला कह रहा है कि प्रयोगकर्ता अपनी समस्याओं का विश्लेषण करते हैं या निर्णय लेते हैं। प्रयोगकर्ता को उनकी आवश्यकताओं के विषय में बताएं गए कथनों का संकलन। बी कह रहा है कि पिछले प्रयोगों का परीक्षण करना और मान लेना कि भविष्य में ऐसा ही होगा। तीन कह रहा है कि उपयोगकर्ता का मानवीय मूल्यों के प्रति दृष्टिकोण तथा उनके पूर्व कथनों का अध्ययन राष्ट्र निर्माण में उपयोगकर्ता उपयोक्ताओं के योगदान का प्रयोग। तो इसमें जो है कूट दिया हुआ है, ये जो मिलान करना है इसका। तो इसमें दो ही जो है सही है, प्रयोग जो है दो ही सही हैं। एक तो है प्रयोगकर्ता अपनी समस्याओं का क्या विश्लेषण करते हैं या निर्णय लेते हैं, और जो है दूसरा जो है पिछले प्रयोग का परीक्षण करना और मान लेना कि भविष्य में ऐसा भी होगा। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी सही है। आगे देखते हैं। आगे कह रहा है कि उपयोगकर्ता के सूचना खोज व्यवहार को जानने की पद्धति को जो है क्या कहा जाता है? उपयोगकर्ता अध्ययन, संचार अध्ययन, उपयोगकर्ता व्यवहार अध्ययन या उपयोगकर्ता शिक्षा। तो इसका राइट आंसर है उपयोगकर्ता जो है अध्ययन आ, कहा जाता है। आगे देखते हैं। आगे कह रहा है कि इनमें से क्या उपयोगकर्ता अध्ययन का प्रयोज्य नहीं है? ए कह रहा है कि संकलन का विकास वैज्ञानिक तरीके से हो, बी कह रहा है कि उपयोगकर्ता की स्थिति जानना, सी कह रहा है कि संकलन विकास नीति तथ्यों के आधार पर तैयार करना, डी कह रहा है कि विभिन्न संकलनों की जो है ताकत और मजबूती का पता लगाना। बताइए, प्रयोज्य नहीं है। तो इसके राइट आंसर की बात करूं तो इसका राइट आंसर है उपयोगकर्ता की स्थिति जानना। इससे कोई कोई लेना देना नहीं है कि वो क्या कर रहा है। उपयोगकर्ता का अध्ययन का प्रयोग जो है कि संकलन का विकास जो है वैज्ञानिक तरीके से हो और विभिन्न संकलनों की जो है ताकत और मजबूती का पता लगे और संकलन विकास नीति तथ्यों के आधार पर जो है तैयार किया जाना चाहिए। आगे देखते हैं। आगे कह रहा है कि किसी विशिष्ट उपयोगकर्ता समूह के लिए रुचिकर हालिया सूचना या समाचार युक्त प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक या किसी भी अन्य रूप को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है व्यापार सूची, हस्त पुस्तिका, समाचार पत्रिका या डी कह रहा है कि नियमावली। क्या?
तो जो है किसी विशिष्ट उपयोगकर्ता समूह के लिए जो है रुचकर हालिया सूचना का समाचार युक्त प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक या किसी अन्य रूप में समाचार पत्रिका को जो है कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक सार्वजनिक पुस्तकालय के उपयोगकर्ता समूह में जो है क्या शामिल होता है? उपयोगकर्ताओं का द्वि समूह, उपयोगकर्ताओं का विभाजित समूह, उपयोगकर्ताओं का जो है एकल समूह या उपयोगकर्ताओं का जो है सजातीय समूह। तो जो है अ, अ, जो पब्लिक library होती है वो संस्कृत तथा सूचना प्राप्ति करने के लिए जो है उसे प्रोवाइड किया जाता है, या जिससे जो है अधिक से अधिक लोगों को जो है एजुकेटेड जो है बनाया जाए। पब्लिक library जो है सोसाइटी के जितने भी सदस्य होते हैं, चाहे स्त्री हो, पुरुष हो, बालक हो, महिला हो, कोई भी हो, जेंडर हो, कोई भी किसी भी कास्ट वगैरह जो भी है, या यानी कि राष्ट्रीयता, धर्म, समुदाय, लिंग, आयु, भाषा वगैरह वगैरह, कोई भी हो, वो सभी के लिए जो है होता है पब्लिक library. ऐसा नहीं है कि किसी एक के लिए होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी, उपयोगकर्ताओं का जो है विभाजित समूह। आगे देखते हैं, अगला कह रहा है कि ग्रंथालय में छात्रों का आगमन इंटरनेट की उपलब्धता से प्रभावित होता है। बताइए कि ग्रंथालय में छात्रों का आगमन किस प्रकार का चर है? जो बी लिब के स्टूडेंट होंगे उनके लिए तो थोड़ा सा ये टफ क्वेश्चन होगा, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन जो एम लिब वाले हैं और यूजीसी नेट की तैयारी करने वाले हैं उनके लिए ये क्वेश्चंस जो है आसान होगा। तो इसका राइट आंसर मैं बात करूँ तो आश्रित चर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ग्रंथालय में छात्रों का आगमन स्वतंत्र चर, अन्य दोष चर तथा अंतर्धीय चर जो है अपने नाम से जो है जाने जाते हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है कि उपयोगकर्ता अध्ययनों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में किसने श्रेणीबद्ध किया है? ये क्वेश्चन ऊपर भी आया हुआ था और यहाँ भी रिपीटेड है। रिपीटेड होने का कारण है यूजीसी के नेट में इन क्वेश्चनों को बार-बार पूछना। अब आप समझ सकते हैं।
इसीलिए मैंने इनको हटाया नहीं है, इसे जो है बार बार किया है। तो ये ऊपर हमने इसके आंसर को देखा ही है, तो इसका राइट आंसर है मेजल, ऑप्शन बी। सीधा आंसर ही बता रहे हैं। आगे देखते हैं कि इसे जो है सम्मिलित करना है, तो सूची ए को जो है सूची बी से जो है मिलान करना है, तो नीचे तक जाएगा। तो पहला कह रहा है कि व्यवहार अध्ययन, व्यवहार अध्ययन, प्रयोग अध्ययन, प्रयोक्ता अध्ययन, और डी कह रहा है कि सूचना प्रवाह अध्ययन। तो जो व्यवहार अध्ययन होता है वो व्यवहार अध्ययन जो होता है वो प्रयोक्ता की संप्रेषण व्यवस्था के साथ जो है अंतःक्रिया होती है। अब प्रयोग अध्ययन जो होता है संप्रेषण का जो है माध्यम होता है, संप्रेषण का जो है माध्यम होता है। तो ए का तीन और बी बी का जो है चार, तो इसी से जो है आप इस आंसर को जो है पूरा देख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि निम्नलिखित को इसमें भी जो है सम्मिलित करना है, एक से दो है जो है दो से। तो लिंग प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी ग्रंथालय में अध्येता लक्षणों के तार्किक सेट, इसमें जो है मिलान करना है। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी है। आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि विद्यार्थियों को जो है सॉफ्ट स्किल, लेखन कौशल और नौकरी उन्मुखी कौशल अर्जित करने में सहायता करने वाली सेवा है। कौन सी सेवा है बताइए? Reader, career, referral, user education. तो इसके राइट आंसर की मैं बात करूं तो कैरियर गाइडलाइंस इसका राइट आंसर होगा। और अगर मैं थोड़ी सी इनकी डिटेल में बात करूं तो विद्यार्थी को जो है सॉफ्ट स्किल, लेखन कौशल और नौकरी उन्मुखी जो है कौशल अर्जित करने में सहायता करने वाली सेवा को जो है कैरियर गाइडनेस जो है कहते हैं। और रीडर एडवाइजरी जो होता है, रीडर एडवाइजरी जो होता है वो पाठकों की सलाह सलाहकार एक ऐसी सेवा है जिसमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष जो है साधनों के मध्य से एक पाठक को कथा और गैर शीर्षक किताब का जो है सुझाव देना है। यह सेवा जो है एक मौलिक पुस्तकालय सेवा है, रीडर एडवाइजरी, ठीक है। और इसमें जो रेफरल सेवा दी गई है ऑप्शन में, रेफरल सेवा एक प्रकार की संदर्भ सेवा है जिसमें एक सूचना साधक होती है, library के बाहर किसी एजेंसी या विशेषज्ञ को जो है निर्देशित किया जाता है जहां से जानकारी मिलती है, प्राप्त किया जा सकता है। और इसमें जो है यूजर एजुकेशन जो इसमें दिया हुआ है, यानी कि उपयोक्ता शिक्षा जो दिया गया है, तो उपयोगकर्ता शिक्षा सभी प्रकार के गतिविधियों को जो है इसमें एडजस्ट करती है, जिसके बारे में हम सीखने के लिए जो है डिजाइन किया गया है और जो है पुस्तकालय सेवाओं जो है सुविधाओं और पुस्तकालय संसाधनों और खोज के संगठन को जो है इसमें रणनीति बनाई जाती है कि उसको जो है किस तरीके से प्रोवाइड कराया जाए। आगे देखते हैं, ये कूट जो है दिया हुआ है, तो ये कह रहा है कि इस संसाधन के चयन में अत्यधिक सावधानी बरतने की जरूरत होती है ताकि इसे उपयोक्ता केंद्रित बनाया जाए। तर्क दिया जाता है कि बाजार में ऑनलाइन उत्पादों की निरंतर उपलब्धता के साथ साथ बिना किसी कीमत के प्रचुर इंटरनेट संसाधन ने जो है ई संसाधनों को अप्रासंगिक बना दिया है। इसमें क्या होगा बताइए। तो इसमें जो है ये सही है और जो है ये तो सही है लेकिन ये गलत है, तो ये सही है और तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी। आगे है, अगला कह रहा है कि पुस्तकालय प्रबंधन में सिक्स सिग्मा का जो है उपयोग अनुप्रयोग एक गुणवत्ता कार्यक्रम है जो उपयोक्ता अनुभव उपयोगकर्ता जो है अनुभव में सुधार और लागत में कमी लाता है। तो तर्क दिया जाता है कि सिग्मा के छह चरण जो है सभी पुस्तकालय प्रचालनों में जो है आवश्यक है। तो ऐसा तो नहीं है, ये तो नहीं, ये जरूरी नहीं है, ठीक है, तो ये सही है। तो इसमें ये सही है आर, लेकिन आर गलत है, इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन ए ही होगा। आगे देखते हैं, ये भी कूट दिया हुआ है। अभी कथन कह रहा है कि जो है पुस्तकालय को जो है संतुष्ट ग्राहक आधार तैयार करने की आवश्यकता होती है जो पुस्तकालय कार्यक्रमों के लिए जो है सहायता प्रदान करने वाली होती है। तर्क दिया जा रहा है कि यदि पुस्तकालय के संसाधनों और सेवाओं की माप ग्राहक की प्रत्याशा तक की जाती है तो उसका पुनः उपयोग जो है सुनिश्चित नहीं किया जा सकता। तो ये तो फिर ये जो है गलत है, ये सही है। ग्राहक जो है संतुष्टि जो है ये library का जो है वर्क है, तो इसका भी राइट आंसर ऑप्शन ए ही होगा। आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपयोक्ता शिक्षा के साथ जो है अंतर परिवर्तनीय नहीं है। ये नहीं को हमेशा जो है एग्जाम में हाईलाइट करिएगा, ठीक है, पेन वहाँ पे पेन इस तरीके से मार लीजिएगा आप लोग। तो ऑप्शन ए कह रहा है कि पुस्तकालय अनुदेश, पुस्तकालय अभिमुखीकरण, ग्रंथपरक अनुदेश, पुस्तकालय आचार शास्त्र। तो इसका राइट आंसर है पुस्तकालय आचार शास्त्र।
पुस्तकालय आचार शास्त्र जो है उपयोगिता जो है शिक्षा के साथ अंतर परिवर्तनीय नहीं होता है, जबकि पुस्तकालय अनुदेश, पुस्तकालय अभिमुखीकरण और ग्रंथ परक जो है अनुदेश ये परिवर्तनीय होता है। आगे देखते हैं, अभी टाइम है आधे घंटे में, तो देख लेते हैं आगे के भी प्रश्नों को। निम्न में से कौन सा प्रबलता का उपसूत्र से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है कि संदर्भ सेवा, प्रलेखन सेवा, वर्गीकरण या सूचीकरण। बताइए। प्रबलता का उपसूत्र से संबंधित जो है सूचीकरण है। ठीक है, तो सूचीकरण के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। प्रबलता का जो उपसूत्र इसमें दिया गया है, पुस्तकालय सूची की सफलता जो है संलेखों की व्यवस्था तथा उसके अंतर्गत आवश्यक संलेखों तत्वों को जो है समुचित ढंग से जो है प्रस्तुत करने के लिए जो है बनाई गई है। रंगनाथन महोदय के अनुसार जो है कहा गया है कि सूची में विषय प्रविष्टि का स्थान निर्धारण करने के लिए जहां तक संभव हो पाए प्रबलता को पूर्ण अग्र अनुच्छेद के साथ जो है एकत्रित किया जाना चाहिए। समझिए पहले बात को, प्रबलता को जो है पूर्णतया अग्र अनुच्छेद के साथ एकत्रित किया जाना चाहिए। ठीक है, अग्र अनुच्छेद में जहां तक संभव हो इसको प्रविष्टि तत्व में एकत्रित किया जाना चाहिए। फिर कह रहे हैं कि यदि अग्र अनुच्छेद में पूर्णतया एकत्रितकरण संभव न हो तो प्रबलता को न्यूनतम रूप से अगले अनुच्छेदों में तीव्र के साथ जो है हाशमन अनुक्रम के सिद्धांत पर जो है आधारित होना चाहिए। आगे कहते हैं कि प्रबलता यह का यह जो है बहाव अगले अनुच्छेदों को में जो है तीव्रता के हासमान अनुक्रम के सिद्धांत पर जो है आधारित होना चाहिए। प्रबलता का उपसूत्र में ये चीज कहा गया है। आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि कौन सा उपसूत्र सूची प्रविष्टियों के व्यवस्थापन से संबंधित है। ऑप्शन ए है पुनः स्मरण मान का उपसूत्र, बी कह रहा है कि वांछित शीर्षक का उपसूत्र, सी कह रहा है कि अस्थायित्व का उपसूत्र, या डी कह रहा है कि प्रबलता का उपसूत्र। तो इसका राइट आंसर है प्रबलता का उपसूत्र। मैंने अभी इसके बारे में टोटल चीजें आपको बताई कि सूचीकरण में जो है प्रविष्टियों का स्थान निर्धारण करने के लिए जहां तक संभव हो प्रबलता को पूर्णतः अग्र अनुच्छेद के साथ एकत्रित किया जाना चाहिए।
अग्र अनुच्छेद में जहां तक संभव हो पाए प्रविष्टि तत्व में एकत्रित किया जाना चाहिए। यदि अग्र अनुच्छेद में पूर्णतया एकत्रीकरण संभव न हो तो प्रबलता को न्यूनतम यानी कि कम से कम अगले अनुच्छेद में तीव्रता यानी कि जल्दी अनुक्रम के सिद्धांत पर जो है आधारित होना चाहिए। प्रबलता का जो है यह बहाव अगले अनुच्छेदों में तीव्रता के ह्रासमान अनुक्रम के सिद्धांत पर आधारित होना चाहिए। तो दोस्तों, मैंने आपका बहुत दिमाग खराब कर लिया। अब आधे घंटे से ज़्यादा अगर आप भी कंटिन्यू करेंगे तो आप भी बोरियत महसूस करेंगे। तो इसी के साथ माफ़ी चाहेंगे अगर कहीं पे कोई गलती हुई हो तो, और अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।